Hello students, welcome to another class of GK, this is the topic Acid Rain ये आपका विशह है आज का Acid Rain आई जाने इसके बारे में Acid Rain is a kind of acid deposition, it can appear in many forms, wet deposition is rain, sleet, snow or fog that has become more acidic than normal जो Acid Rain होती है या कहा जाए कि जो Acid की वर्षा होती है वो कई तरीके से होती है जो कभी अलग अलग तरीकों से दिखाई देती है जैसे कि Acid Rain के लिए wet deposition, sleet, snow or fog के रूप में Dry deposition happens when dust particles and gases become acidic in nature ये जब Acid जो होता है, जब गैस जो होती है जब ये इसके साथ dust particle के साथ मिल करके गैस फॉर्म करती है तो ये Acidic Nature का का काम करने लगती है This deposition of Acid Rain and Gases has blackened many monuments and historic buildings और इसकी वज़ा से ये Acid Rain और Gases की वज़ा से बहुत से एतिहासिक जो buildings थी और इमारते थी उसको बरबात कर दिया आईए जाने उसके बारे में First one यहाँ पर clues दिये वे उपर और इसी में से clues में से लिखना है Acid Rain caused due to the large number of oil refineries and industries Acid Rain का कारन जो है जो आस पास की जो हिससे है monuments के buildings के जहां पर factories है और refineries है उनकी वज़ा से होता है उसके pollution के वैसे Around this area reacts with the marble of this monument और इस monument की जो marble है जो संग्मर्बर कोस ने जो है इस Acid Rain ने बरबात कर दिया बरगया बरबात कर रहा है Make it dull and pale इसको जो रंग है जो सफेद बिलकुल उसके कम कर दिया और उसका जो है मटमेला सा रंग हो गया अब मटमेला नहीं गया हलके पीले रंग का हो गया इसका नाम है इस monument का ताज महल जो इंडिया में है Come to the second Acid Rain seeps through the fissures in the rocks अब Acid Rain इस वाले जो है बिल्डिंग में या कहा जाए कि इस monument में जो है दरारों के द्वारा रिस्ता हुआ जाता है severely damaging and rapidly eroding many of these impressive sculptures and paintings और यहां की बहुत सी प्रभावित या प्रभावशाली जो paintings थी और बहुत खुबसूरत sculptures थे उनको जो है इसने Acid Rain की वैसे वो काफी खिसक गई तूट गई और इस जगा का नाम है Longman Grotos चाइना का Third, this huge monument has been exposed to acid rain caused by industrialization अब इस monument को जो है इस Acid Rain ने बरबाद कर दिया या बरबाद कर रहा है क्योंकि जो industrialization है या कहा जाए कि जो industries जो लग रही है आस पास के इस monument के उसकी होजासे and heavy vehicle emission और जिस जहां पे industry है वहां पे बहुत ही भारी भारी गाड़ियों का आने जाने की विडिया से जो है इस पे बहुत प्रभाव पढ़ रहा है as a result its marble panels have chemically transformed into soft gypsum और इसको जो marble है धीरे धीरे जो है बिलकुल चूने पत्थर के साए चूने का बुरादा जैसे होता है या खरिया मिट्टी जिसे कहते हैं उसके समान होता चला जा रहा है और इस monument का नाम है Acropolis of Athens Greece का fourth acid rain has led to the loss of silicate minerals अब जो acid rain है इस जगा को जो है इस ने जो है इस marble के जो columns है या का उस पे चड़ी परत को जो silicate उसको उसने बरबाद करना शुरू कर दिया of this memorial due to this the marble has become weak और इसकी वज़ा से जो लगा हुआ जो संग marble का पत्तर है वो बिलकुल कमजोर होता चला गया और इसका नाम है फूर्ट वाले का Jefferson Memorial USA का फिफ्ट इंडस्ट्रियल एक्सपेंशन है इस लेड तो acid rain जब इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ा तो उसकी वज़ा से acid rain बढ़ गया that has begun to erase almost 25% of rock area with the most sensitive area of artwork और जो artwork के जो आस पास को जो 25% का जो चट्टानी इलाका है वो जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन की वज़ा से हटा दिया गया और इसका नाम है इस monument का Dampier Rock Art Complex Australia next is botanical garden या कहा जाए कि एक ऐसा garden जो botanical हरा भरा garden है ये और इसके बारे में आईए जाने a botanical garden is a place where a variety of plants are grown ये एक ऐसा garden है ये एक ऐसा बाक है जहां पर बहुत से अलग लग तरीके के पौधों को उगाए जाता है for the purpose of conservation ताकि उनको संग्रक्षित रखा जा सके research and education उसको संग्रक्षित जो है वो उसके research और उसके उपर शिक्षा देने के लिए रखा जाता है here are some famous botanical gardens यहां पर दुनिया भर क्या रखे लग लग famous botanical gardens है आई जाने इनके बारे में it is the oldest surviving botanical garden located in Washington DC ये सबसे पुराना botanical garden है जो Washington DC USA में स्थेत है और इसका नाम है US Botanic Garden second it is an internationally important botanical research and educational institution located at London UK और ये botanical garden जो है लंदन UK में स्थेत है और इसका नाम है Royal Botanic Garden third it is located in the Curitiba state of Parana it is the major tourist attraction of the city ये शेहर का tourist attraction में से सबसे मुखे कहलाता है और ये जो है Curitiba पैराना में स्थेत है इसका नाम है Botanic Garden of Curitiba fourth it is a botanical garden located in Coimbra ये Coimbra में स्थेत है ये botanical garden जो पूर्तगाल में है it occupies 13 hectares of land ये 13 hectare के जमीन पर पहला हुआ है और इसका नाम है Botanical Garden of the University of Coimbra fifth it is the largest botanical garden in Australia ये उस्टेलिया का बहुत सबसे बड़ा botanical garden है managed by the domain जो domain के दोरा manager देखरेख में रखा जाता है ये किया जाता है और इसका नाम है fifth वाले का the royal botanical garden Sydney sixth it is the largest museum with more than 10,000 different plants ये बहुत बड़ा museum है botanical garden का जिसमें 10,000 तरीके के अलग-अलग पौधे पाए जाते है it is located at Birmingham, Alabama, US ये Alabama के Birmingham में जो US में है वहाँ पर ये स्थित है और इसका नाम है Birmingham Botanical Gardens so that's all for today's study I hope you well understand thank you and have a nice day God bless you all